आप सभी को हमारा नमस्कार कबूतर का जन्म कैसे होता है ये सभी को पता होता है चिडिया अंडा देती है पंखाने के बाद एक दिन वो आकाश में उड़ जाता है आपने बहुत से कबूतरों को उड़ते हुए देखा होगा आम तोर पर वे सभी जंगली कबूतर होते हैं लेकिन शायद आपको ये नहीं पता होगा कि कबूतरों की एक और दुनिया भी है जिस तरह से घोडे को ट्रेनिंग देने वाला एक जौकी होता है उसी तरह कबूतरों को पाल कर उड़ाने वाला बाजीगर होता है कुछ लोग कबूतरों की दुनिया का बाशा बनने के लिए अपनी पूरी जिंदगी को दाउं पर लगा देते हैं और कुछ लोग अपनी जिंदगी को खो भी देते हैं कबूतरों को खिलाना पिलाना और उन्हें पालने पोसने का तरीका तो कमाल का होता है तारा, ताम्ब्रेल, चीनी, लकवा, तिराविन, भूरी, रोशन, हुमर इन जाती के कबूतरों का बाजिगर इस्तेमाल करता है कबूतरों की और भी नसले हैं जिनका बहुत बड़ा इतिहास है आपको ये जानकर हैरत होगा कि आज भी भारत के बहुत से शहरों में खास करके बैंगलूरू की कुछ गलियों में कबूतरों की टोनामिंट होती है जहां कबूतर कुछ लोगों के लिए शौप तो कुछ लोगों के लिए तंदा तो कुछ लोगों के लिए दुश्मनी है कबूतरों की बाकाइदा रेस होती है जिसके शुरुआत कृष्ण जर्माश्चमी के समय पर होती है कबूतर प्यार का संकेत है कबूतर शांति का प्रतीक है लेकिन जाने अन्जाने में इन कबूतरों का रिष्टा बाजार और अंडर वर्ल्ड से भी बहुत गहराई से है अभी अभी आशाण का महीना खत्म हुआ है और ये शुब समय है क्रिष्ण जन्माष्टमी का मालगुडी एर्या के भायों और पहलों दोस्तों और मित्रों और प्यारे प्यारे बच्चों आप सभी का अठारावे साल की तही हंडी के उच्जब में स्वागत है सु स्वागतम है पिछले साल की तरह इस साल भी जीतने वाले टीव को श्री क्रिष्ण की प्रदिमाद दी जाए हमारी जीत का क्रिडिट मैं किसी और को नहीं दूंगा ये हांडी तो हम ही भोड़ेंगे ओ भाई सिर्फ कहने से कुछ नहीं होगा समझ गया है हांडी तक कोई पहुँच सकता है क्या क्योंकि वो जो पानी ठीड़क रहे हैं वो सिर्फ पानी नहीं है अक्री शुद्ध नारियल का तेर है पहले से ही ये तीम राची में बहुत से पुरसकाट चीट चुकी है तुद्धूर की मुद्धू टीम का शानदार प्रडर्शन देखने आप सभी आये आप सभी लोग जोरदार तालियों से स्वाकत कीजिए इन सभी का देखिए टीम के सारे गुविर्ना किता बहतरी प्रडर्शन करने में जुखे हुए हैं और इन सभी के लिए वाव ये हम जरूर कह सकते हैं यहां हम पिर्यमिट को गिरता हुआ देख सकते हैं और महनत गई पानी में मटका किसने फोड़ा है भाई चचा यह मटका कोई नहीं फोड़ सकता क्यों क्योंकि वो नारियल का तेल फेक रहा है उसे फोड़ने के लिए कोई जिगरवाला ही चाहिए हमारी अगली टीम है बचरंगी टीम नारियल का तेल लगाया है यार पक्का है कि हाथ पैड ढूट जाएंगे शेह उसने गलट टाइम पे चक्कमा दिया यार भाई उसके बिना नहीं कर पाएंगे में भाईजान क्यों नहीं दिखाई दे रहे हैं और साथ ही साथ सभी खिलाड़ी भाईजान के आने का बेसभी से इतिजार करें मुझे लगता है नहीं होगा चलो चलते हैं कमान बचरंगी बॉस यह भाई हाँ वह दे तो आ गया मुझे वह रहेँ वह रहें आदे लिगका छेदा है मुझेढ़ी लगता उल्म वह भाई भाई मुझे पाई यह भाई वह पाई वह रहे लगता कर दो कि जो कर दो कि और भाई कर दो कि दूए है कि अरे भाई रिंग्स रेड़ी है चल जल दें पीने को हां ठीक से यार मैं टैरी से मार रेड़ी करके रख्या हूं तुम सोड़ा वड़ा सब कुछ ले रहा जो और चक्ना लाना मत बूल जो समझे हां ठीक से एक मिड़ बात में करूँ हूं हां बहुत लिए सर टैटू कॉन होने वाला जुमान जी को आनो पड़ेगो जुमान जी आ जू आजी हां आ या अरत ने की अबात है का समय है नमस्ते दर्वाना क्या ब्रोड जो मेरे आखों में दिख रहा है मैं आपने हाथ में चाहता हूं आखों में जो दिखाई दे रहा है उसे हाथों में टैटू करवाना है ओके जड़ा पास आए सर दिख गया आखों में देखा मैंने प्यारा सा चहरा अब मैं उसे बनाता हूं आपके हाथ पे एक प्यारा सा चहरा अब मैं उसको बनाता हूं आखों में है आपके एक प्यारा सा चहरा सर जी हूँ बिल्कुल करेक्ट बनाया है एक दो मिनिट बाद अपनी कुल देवी को याद करके आखे खोलोगे तो अच्छा होगा बाकी बाते हम वहां करेंगे आईए इजवान जी आप बुलिये सर अपना फोटो के बना दिया यहां पर एक्सक्यूज मी आपने क्या कहा था आपकी आखों में जो दिखाई डे उसका हाथ पर टैटू बना दू जब आपकी आखों में मैं दिखूंगा तो मैं वही बनाओंगा ना वेरी सिंपल टेंशन मत लेना जब तुम सुबा मेरी शकल देखोगे तब शुब योग आएगा और अगर नहीं देखू तो योग आएगा जुमान जी जैसा सच्चा प्रेमी इस दुनिया में और कोई नहीं है यार पीने के लिए बहाना बना रहा है बेवड़ा अरे तुम चाहो इसी के बारे में भी बात करो लेकिन मेरी इस लव फेलियर फिलिंग्स के बारे में कुछ भी मत कहना जो दुनिया की सबसे बहतरीन फिलिंग्स है वो मेरी लव फेलियर फिलिंग्स है समझे क्या बोला लव से ज्यादा लव फेलियर फिलिंग्स ग्रेड होती है चाहो तो एक लड़की से प्यार करो या चाहो तो तुम दो लड़कियों से प्यार कर सकते हो दोनों क में छोड़कर चली जाती है तो उन फीलिंग्स को कहते हैं लव फेलियर फीलिंग्स लेकिन तुम्हें समझ में नहीं आएगा लव से बड़ा लव फेलियर होता है यह तो कुछ नया ही सुन रहा हूं मैं जरूर कोई खास नशा होगा इसमें मैं भी इसको महसूस करना चाहता हूं या करो भगवान मैं भी लव में फेल ओना चाहता हूं अः तुनिया में फेल कि होना चाहती है तक जुमांजी में यह जित अशिर्वद कीमिए हाँ इन दोनों में से जो भी रुकेगी उसे के साथ मेरा लव फेलियर होगा ए भगवान पता नहीं मेरी किसमत में कौन है कुषक बूर को अर even यह कौन है अर्य obs यह गोझड़ राया है असका वार्फं तो नहीं अपे क्या तुरू यार शोरी सारी, प्रदर. आपके दाधी की हेल्प कर दी मैंने, हलो, मैं भी दाधी मा की हेल्प करने के लिए आई थी, यह मेरी दाधी नहीं है, वैसे दाधी से थाइक्स बुलूआना गलत होगा, आप तो नहीं कहूँगी, चलो जाने दो, आपका नाम बताईए ना, मैं क्यों अपना नाम बताऊ पूल वाली पूल वाली ओटो फूल बेचते हुए फूल वाली मेरा दिल चुरा के ले गई दादी मां आपका नाम क्या है मोहनिशा मोहनिशा नाम है बात को बतंकर मत बना बाई अंदर बैठे हुए है चोड़ना पैसा देना आता नहीं है तो यह पोस्टर में मेरी फोटो नहीं है तो यह पोस्टर में लगने ही नहीं दूंगा इस अब पुर्णार में तो यह फोटो नहीं है मैं वहां पर नहीं नहीं हुझा अगा तुम्हें डालता हूँ सिंगेल में लगाऊंगा चल हमारा चोटू हम लोगों को छोड़ कर चला गया यार पुलिस आ गई अब क्या होगा पक्या कल तक तो कोई और था यह कौन है बहुत बड़ा मेंटल है नया नया पोस्टिंग होकर आया है बैचारा चोटू फोटो फ्रेम बन कर रहे गया तन्वीर चोटू उसे किसने मारा है पता नहीं किसने मारा सर भोड दिया उसका बैचारे का सर मार दिया उससे छोड़ेंगा नहीं उससे सर किसने मारा है पता नहीं किसने मारा सर लेकिन उसकी मौद मेरे हाथ तो लिखी है जान लेने के बाद मुझसे आके मिल सर ये दूम गैंग वाले हैं सब के सब बिल्कुल पागल है एक शेखा नाम का आदमी है वो इनके गैंका लीडर है पाक्या, छोटू, गलीज, जामुन सब के नाम इतने अजीब से हैं हमेशा गांजा, अफीम, चरस, राद बर बैठ कर पिना ही इन सब का काम है सर हमेशा नशे में रहते हैं उनका भी एक छोटा सा कबुतर खाना है इसके अलावा दूसरे अड़ो के कबुतरों को भी चुराते सर इतना ही नहीं घर पर हमारे कबुतर बैठा है क्याकर उसे पकड़ने के बहाने घर के अंदर घुसकर चोड़िया भी करते सर कहते हैं कि हमने सब कुछ छोड़ दिया फिर भी मुझे लगता है कि हमें इन सब पे नज़र रखनी चाहिए अरे मैच खतब नहीं हुआ है देखने दो खेलेंगे, खेलेंगे, हमारे लोग खेलेंगे, आचा खेलेंगे हे, इधरा, अठारा बॉल में बे आलिस रंच चाहिए हो, जिद जाएंगे ना पापा, मैच किसका है, आरसी भी हमारा है, हमारा, इन में से एक भी हमारी टीम का नहीं है, तो इनका मैच हम क्यूं देखे, उन पर इन्वेस्ट किया है न, सब देखो, अरे, थोड़ा आ गया के मारता तो स्रिक्स हो जाता है, बाउंडरी पेकेज दे दिया उसने, आउट हो अरे, बहुत कुछ गया, चुप रहे न, इस टीम पर भरोसा करके फैदा नहीं है, हर बर बोलते है कफ हमारा है, कफ हमारा है, और हाथ में आता है कटोरा, क्या पापा, पेंशन के सारे पैसे इस तरह से जाया कर रहे हो न, इसके साथ खेल रहे हो आप, आपको हराने वाली, आपके धरम पतनी है, हराओ इन्हें हराओ, वो खेल कर हारते हैं, हम देख कर जीते हैं, क्यों, तुम अपने भाई के साथ नहीं खेलते क्या, ये हैं बड़े भाईया, किसी जमाने में कबूतरों के अखाडे से, इनकी भाई गिरी की शुरुवात हुई थी, एमेले हो या पुलिस वाले हर जगे इनकी सेटेलमेंट चलती है, इसी लिए ये सेटेलमेंट भाई के नाम से मशूर है, महाम देव भक्त हैं, मंगलवार, शुक्रवार, पूर्णिमा, अमावस्या, खास दिनों पर मंदिर में ही दिखते हैं, एक तरफा प्यार किया, उसने माना नहीं, फिर भी शादी उसी से की, खेती बाड़ी और डेरी में बिजी रहते हैं, लेकिन अपनी फैमिली के लिए भरपूर टाइम देते हैं, क्योंकि अब उनकी पत्नी भी उने प्यार करती है, कलकी को इन्होंने अपने बेटी की तरह पाला है, और अब उसे भी गुंडा गीरी क खाड़े में उतार रहे हैं, हर रवी बार को सेटलमेंट के लिए छोटे बड़े सभी लेवल के गुंडे इनके पास आते हैं, इस मौके पर जुआ खेलने के साथ ही मनुरंजन के तमाम साधन मौजूद होते हैं, और उसमें पंजा लड़ाना बहुत खास है, ये डीटीए सब लोग आपको सलाम करते हैं, और आप उसको सलाम कर रहे हैं, वो क्या है, कुछ दमदार शेर किसी के आगे जुकते नहीं है, और वो तो मेरा अपना शेर है, जंगली शेर अगर हार गया तो दो हजार से लुगा, एक दब लगा भाई दब लगा? कितने का दाव है? एक का एक है बाई? मेरा एक पे दो है, तुम चार लोग हम एक से पंजा लडाओ गे तो हम भी चार लोग तो एक से पंजा लडाएंगे, चलेगा क्या? एक एक हाथ लगाई लेते हैं भाई दाओ बढ़ा दिया एक का चार है दो भाई बढ़ा दिया मैंने बढ़ा दियाम कृशली कर दे एक का चारी को असी कर दे अभी लो भाई चारीश का असी कर दे अभी लो गुरू दाव आप रही ए आख़ी का है ट्री दाव है अने दो छोटू मैं दरहा मैंने बी असी को कितना होगा एक सुसाठ भाई तेनियBay, वान कि गपन के प्रियार आफ जिए अविए, और कुछे कि गिए! कमान सेबार गोमए प्रिम्हार गते है तो कि रखेंए! कमान सेङंधे तो अव्त्तै प्रियार मुद्यी, खेकरें में! जायfish पास्वन करने हैं! प्रवारे वह चार थे मैं अकेला था तो तू हार गया पर बाद में क्या हुआ फिर हम चार थे वह अकेला था आथ वह हार गया नहीं तो फिर वो जीता भाई भाई वहां मिला यह शेद इस पॉतल को तू तीन चांस में मारेगा तो एक रुपया दुगा दुझे एक बार में मार के दिखा बाजार के बाउसे दुगना दुगा बेटा सई मारा क्या निशाना लगा है वहां से पांच कतम पीछे जाके मारेगा तो बाजार के भाव से एक का पांच गुना दूँगा मत कर भाई अप्री अप्री भाईSwag बोला था ना भाई मत कर ये तयान घ्लीधर अप्र के नहीं खेल सकता तोiset क्यां अच करी मारा था थोड़ा मिस हो गया है देख किसे क्या देख रहा है हां काड़ी को लगता तो और किदर जा के खेलने का चल निकल अरे दुपारा गाली खाना है क्या भाई चुप रहे ना यार अरे मत करना मेरी बात तो सुनना कालेक्शन दो पुरा रहा ना भाई आज बहुत ही वड़िया कालेक्शन हुआ है अरे तु कार के पास क्या कर रहा है तु क्या कर रहा है अरे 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 आप यहां से चल्दी दिखो चल्दी है कि अश्मा गार्ण को इस चल्दी अब यह ज़िए अपिछे लिए उस चोटे से लड़के ने अपनी जान बचाई आज उसका एसां चुका कर आते है चल्द कहां रहते हैं बेटा तुम्हारे माबाप क्वण है सर, इसका मावब नहीं है, सर. नाम क्या है? राम प्रताप. तेख बिटा, मेरी जान बचाने वाला तू विश्नु का दस्वा अवतार है. एहंकारी है, लेकिन अवतार पुरुश है. तेख ये कल्यू गया है, आज से तेरा नाम होगा कल्की. क्या होगा? कल्की. कल्की. अब चल मेरे साथ. इस कार में? आँ. एह, कार भी अच्चा है और सर भी अच्छा है. जा तू निकल. मेरा बाप नहीं होता ना, तो मैं भी आता तेरे साथ. आप ये तुष्टों से वरा है जहां, अब सच की हार हुई. भर्जन बनकर तू शास्त्रूटा, जलकर संदार तू भी. आप ये तुष्टों से वरा है जहां, अब सच की हार हुई. भर्जन बनकर तू शास्त्रूटा, जलकर संदार तू भी. कि अजय को बाजी को बाजी लगाना आना चाहिए कब उतर उड़ाने के लिए बाजुओं में दम होना चाहिए जमी से जब पंक मारती है तो आस्मान की हवा से बातने करती है और दो घंटे आना नहीं जोनों दो घंटे नहीं उतरेगे बाजी लगाने वाला बाजीगर नहीं बनता कल की उसे पंक के भड़़ाने की आवाज पता होनी चाहिए हवाज चलने की दिशा मालूम होनी चाहिए सूरज को देख सके ऐसी आखे होनी चाहिए खास करके कबुतर से अच्छा रिष्टा होना चाहिए उस तरह दिल देने वाली कबुतर अभी तक मिली नहीं जिस दिन वो मिली इन कबुत्रों के बाजार में मैं यह बड़ा बाजीगर रहूंगा पहले क्या था अब क्या हो गहरे तू सुनिये साम यह जगे मेरे नाम कर दीजी है कि ए शिवा बजाग कर लाएंगे मुझसे हां इन दोनों पहाड़ों के लिए कैसे सरकारी लोगों से जगडा करके इस जगे को हासिल किये है मैंने जानता है नो तू देख बड़ा इस जगे को भूल जा दूसरी दिला दूगा तिरको मेरी बात सुन यह जगे मुझे चाहि कि आई के उपर हात रखता है तू यह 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 करने खोसरी के द hanya कि आख का पूरी तैयारी के साथ आए हुआ है कि अ हुआ है है कर घना है कर दो कर दो कर दो कि अपने पर भी इस लड़के को तूने कातिल बना ही दिया खोखार है ये अब नहीं रुकेगा तू ही निर में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है तू ही निर में तू ही अजय है तू ही तो निर्नायक है तू ही तो निर्नायक है खुद में सूरज की गर्मी लेके तू शुला बने इंसा जो चाहे अगर तो साथ आत्मा आगे चुके उन्खी जो खोले था तो पावियों का नाशु करे कैसे आत्माप्ट सुर्ण गीकोड़ी जो थे सबस्वें कर तो पाप्टो आख्री जो स्वेट किसे जो अध़िया, जो प्कु नुजे, जो खोलाओ, जो खोलाओ, जो घुदुरे, जो खोलाओ, जो खोलाओ.. निकाल देंगे अगले हफ्ते चेकप ले ले आईगा यही कलकी यही राइट है साव यहां पे नहीं है यह पुराने इंस्पेक्टर की तरह नहीं है आपको किसी पर शक है क्या है तो बता दो एक्शन ले लूँगा अगर शक होता तो अब तक जिन्दा नहीं होता वैसे आपको एक्शन मत लीजिए अगर आपको पता है तो बताईए मैं खुदी एक्शन ले लूँगा सबी एक्जैम में कॉपी करके फिजिकल टेस्ट में सेल करके डिफेक्ट होने पर भी मेडिकल टेस्ट पास करवा के यहां बैठे हुए MPMLA को भी रिश्वत देकर लेकिन उस रिश्वत के लिए लोन लेकर SI बना हूं लेकिन उसकी EMI भरने की जरूरत मुझे बिल्कुल नहीं है युनिवर्सिटी का टॉपर फिजिकले फिट हूं है मेडिकल में क्लियर हूं है इतना कुछ करने के बाद लाइफ में कुछ कर गुजरने की भूख है मुझ में और हां बुराई को खत्म करना चाहता हूं मैं गौर्मेंट ऑफिसर्स के सामने इस तरह की बात कभी मत करना गलत करने वाला चाहे कोई भी हो गरम खून है ना जला देने का मन करता है समझा चला देने का मन करता है वो जवानों को भी जलाएगा और बूढ़ों को भी जलाएगा चिंटो जी अगर जूट भी बताए उसी को स्टेट्मेंट बना के लिए आओ ज़के जाएगा का वहां पर ले लीजिए तू फिकर मत कर यार चल बिल भर करा ते सर आपका नाम और गाउं नाइंटी सन आप सिग्री कियर आप मागडी उठे तो छे फिट गिरे तो तीन फिट अब तो शराप पिना छोड़ दीजिए आप टेंशन मत लीजिए फॉर्म में भरतेता हूं दे इंगो बेटी मैं तुम्हें एक बात कहता हूं सुनो साइंस पढ़ने वाले साइंटिस्ट नहीं होते जात वाले सभी डेंटिस नहीं होते मगर हाथ ने बोतल पकड़ने वाले सभी प्यक्षण रहुर होंगे ट्रेंट चाहे बदा जाए लेकिन ब्रैंड नहीं बदले गा पढ़ाई में जीरो हो, पैसा कम हो, फिर भी अपनी मन्जिर्वल जरूर पा लेते हैं, GST, SGST, CGST, कोई भी टेक्स आने दो, 90 के लिए, क्वाटर के लिए, कुछ भी नहीं सोचेंगे, हम पिनान नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, सर, पीना, अलो, समझे ये आपकी बात मान गये हैं, बगएर पैसो के हमें जाने देंगे, क्या, ये कैसे हो सकता है, आपकी बात भी नहीं मानेंगे, बेटी, पैसा देतो जल्दी घर चलना है, कितना हो, पाँच हजार रुपए, पाँच हजार, पापा, आप इधर क क्यों आए, गवर्मेंट हॉस्पिटल छोड़कर आपको इधर प्राइवेट में आ था, ये दमाज जी आ लेकर आएं, अब तू ही भर, वहाँ नहीं दमाज जी, हाथ तो मेरा यहाँ है, समाल के घर ले चलो, वह तो बैलर चेक देना चाहता होता, अलकल जी, उस चेक को य ये नसीब में क्यों है, इन्हें तो कहीं देखा है भाई, अरे यार, ये तो यहाँ पर है, ये को नभाई, मतलब ससूर जी अपनी ही पार्टी में, क्या ससूर जी, ओ, तुम लोग भी शराब बीते हो, शराबी हूं, जुआ रही हूं, देल का राजा भी हूं, सब कुछ है अपने पास, जो भी आदमी मेरे पापा जैसा है, मैं उसे बहुत नफरत करती हूं, मुझे शादी नहीं करनी है, क्या, मैं प्यार के बार में भात कर रहा हूं तो, ये अभी से शादी के बार में बात कर रही है, जाने तेंगे, दे चुके हैं, सिर्फ आप काहीं इंतजार जानो अरे यार इसके बारे में फूल डीटेल्स करनी पड़ेंगे क्योंकि मुझे भी तो लाओ फेलियोर होना है ना तेख अगर तुझे नंबर वन का बाजिकर बनना है ना तो यहीं से शुरू करना होगा आजा नमस्ते भाई भाई यह इसी का अट्टा है पिछले तीन साल से इसी का राज है यहां पर लगा थार उन्नेस घंटे उड़ा था रिकार्ड है भाई लास्ट टाइम सुभा उड़ कि अब वह पर शुराने के लिए बहुत दोगाते रहते हैं अपनी में बुबह यहीं पर एक बार तो मिलना बनता ही है अरे सुन क्या यार तुम्हारे दिल के हल्चल तो नीचे ही है करनाटक का टॉप मुस्ट फैशन डिजाइनर है और यहां देखो एक लड़की को प्रोपोस करने में डर रहा है तिन चार सालों से आप परी को सिर्फ देखी रहे हैं एक बार प्रोपोस करके तो देखिए प्रोफेशन के लिए मैं किसी भी सेचुएशन को हैंडल कर सकता हूं लेकिन जब पर्सनल बात आती है जर लगता है खामोश हो जाता हूं आप प्रोफेशनली समझाईए अगर वो बात समझ गई तो ठीक है समझ जाओंगी आपका यह सर् मेरे सारे डिजाइन्स का एंब्रोइडरी वर्ट करके फाइनल टच अप आप ही देती हैं वैसे ही मेरी लाइफ को भी एक फाइनल टच अप देंगी क्या देखिए आप मुझे प्रोफेशनली बहुत सालों से जानती हैं मुझे आपसे थोड़ी परसनल बात करनी थी कहिए सर आप बहुत अच्छा काम करती हैं थैंक यू सर तो क्या मुझे से शादी करेंगी यह देखिए इस साड़ी पर यह अब्रोइडरी बहुत अच्छी लगेगी शादी के आलबम में आप मेरे साथ खड़ी रहेंगी तो और भी सुन्दर लगेंगी यह डिजाइन बह नहीं सर मैं घर जाओंगी तो यह डिजाइन मेरे सर में घूमता रहेगा मैं यही कॉफी पीते हुए सोच कर बताऊंगी अब सर मैं आपका लैप्टॉप यूज कर रहे हूं इस ओके सर यह साड़ी को यह लेस मैच हो रही है कला मैच नहीं हो रहा है है ना जैसे यह साड़ी और लेस मैच नहीं हो रही है वैसी हमारी फैमिली स्टेटर भी मैच नहीं होगी आप दिल की बात मत सुनिये, वो दोके बाज होता है, आप परस्नली और प्रोफेश्नली बहुत ही अच्छे हैं सर, आपको कोई सूट करने वाली स्टेक, वेंस्डे आने तक इस कॉस्ट्यूम को रेडी कीजिये, नोई शूजुजुजुजुजुजुजुजुजुजु ये खेल मुझे रास क्यों नहीं आ रहा है, मुझे ये कबूतर दे सकता है गया, बदले में मैं कितना भी दे सकता हूँ, भाई, ये मा का पाला हुआ कबूतर है, मा नहीं पहली बार उड़ाया था, और दाना भी डाला था, जब मा दुनिया छोड़ कर गई, तो सिर्प मेर ये आखों में आसो नहीं, इसकी आखों में भी आसो थे, जब इसने उड़ना शुरू किया तो आज तक नहीं रुका, इसे लिए मा पोकारता हूँ मैं इसे, माफ करना भाई, मा की जीत तो होनी ही चाहिए, कौन सा कबूतर अच्छा उड़ता है यहांप, सारे कबूतर तजी से उड़ते हैं भाई, लेकिन तीन गंड़े से जादा कोई नहीं उड़ता, भाई, अपने कबूतर को नमबर वन बनाने से अच्छा है, नमबर वन कबूतर को अपना बना लिया तो कैसा रहेगा? मा कबूतर को उड़ाने के बाद, कलर चेंज कर देते हैं, मा कबूतर के अलावा, दूसरा कोई भी कबूतर नहीं है, मैच में बचेगा सिर्फ बड़े भाईया का कबूतर, बड़े भाईया कुछ नहीं करेंगे, अगर भाईया कोई होश्यारी की, तो उनको ही टपका डालेंगे, मैंने मजाग में कहा था यार, बार्ण गर से बाद करों क्या भाई? पापा, पापा, जूझर तो किसी भी तरह लँवा, पापा, या प्या कर आव, मशीन मेरे लिए भगवान है यह दो क उमारी भी है, ज़रूरत की सारी चीजomas ए रखने के लिए जगा देने वाला भगवान है, पिने वाले को पिने वालों से जादा पिलाने वालों की पैर तोड़ने चाहिए मैं डराना चाहता था लेकिन वार्काउट नहीं हो पया एंट लिया है जग今日 है घुमा पिरार बोलूँ या सीधої लिद ऐख इथा अब बूल देगो तूम पूछे एफ लाइजस कर दो ना। झार्डमन तुम बडिदरां पूछरी यह एफॉ पूछरी यह मैं कह रहा हूं आई लव यू हाँ तीरी तो मैंना तुझे मार डालूगी हमार देना हर लड़की का पसंदीदा मैं भी वाइड शट पैन कर हाथ में रोज लेकर प्लाटिनम रिंग लेकर घुटनों पे बैठ कर मैं भी तुम्हें प्रपूस कर सकता हूं बट यह महबद प्यार सपने यह सब कुछ हमें नहीं मिलते, अगर मिलें तो तो सिर्फ इस गरीब का प्यार मिलेगा, तुम जितना प्यार मुझसे चाहती हो मैं उससे भी ज्यादा दूंगा है अचा बता ऋ इस जेल में दो वक्त का खाना मिलेंगा क्या, क्यों कि इस चाकु से तुम्हारा खून करके मैं जेल जाना चाहती हूँ क्यों तुम मुझसे प्यार नहीं कर सकती एक बार अपने दिल की बात सुनो तो दिल की दिल की बात सुनकर मेरी माने धोका खाया मरते वक्त मेरी माने एक बात कही थी दिल हमेशा धड़कते रहता है, हालात की वज़े से वो बदलता रहता उसकी बात मत सुनना, लेकिन अकल आगे क्या होने वाला इसकी बार में सोचता है, इसलिए अकल की सुनना, और तुझे, मेरा दिल एकसेप्ट नहीं करेगा और अकल तो बिल्कुल भी नहीं करेगा, तो क प्रपोस करते ही रहोंगा, और तुम मुझे रिजट करते ही रहना, एक नेकल यहां से, एक लारा दिमाग खराब है, उपर से यह भी आ गया, मैं पीता हूं इसलिए लव फेलियोर हो गया, अगर पीना छोड़ दूगा तो लवर मिलेगी क्या मुझे, मुझे, मेरे भाई, जब लवर छोड़ कर जाएगी तो दारू मिलेगी, लेकिन दारू छोड़ कर जाएगी तो लवर मिलेगी इसका डाउट है, अरे यार, बड़ी कितना मास चिलाती है, अब मजा देख, मैं प्रूबध प्रूबभ प्रूबध तो यार वाह पिसलो फेलर, फेलर, अच्छे से बोलना ठीक है इसे संभालना अब अब आगया यह तुम तो यहाँ पर सारे बच्चों की मदद कर दे रही हो इस छोटे से दिल की कुछ तो मदद कर दो ना तेरा दिमाग खराब हो गया क्या स्कूल है यह और वो भी बच्चों की सामने तो यह सब कह रहा है तु कभी सुद्रे गाई नहीं मुझा फिर से डाट रही हो इसका मतलब वापस लॉफेल्योर हो गया लॉफेल्योर हो गया भगवान शुरू होगी इसकी नॉटंग की मेरा लॉफेल्योर हो गया इस गाने को सुनने वाले सभी को आयू आरोग्या एश्वर्या प्राप्ति रस्तो आपके जीवन में खुश्षी का आगमन होने वाला है कौन है कल्की के माबाब सुनिये, यह संसकार दी, आपने अअपने बेटे को, खुशी का आगमन कहा था यही है क्या वो जनम देना ही काफी नहीं होता है, उसे अच्छे संसकार भी देने चाहिए समझा दीजी अपने बेटे को जो पूरा दिन आवारू की टरा मेरे पीछे गूंता रहता है उसे कहिए मुझे प्यार व्यार में इंट्रेस्ट नहीं है गौर से देखिए खुशी के आगमन को देखो बेटी प्रीटी जिंटा तुम कुछ प्यार व्यार कह रही थी ना आप दोनों के बीच में आने वाले हम कोन है वो जो भी है आपस में सॉल कर लो और क्या ऐसी बातों में आज कल के दर्कों को हम कुछ नहीं कह सकते वावा आप जैसे लोगों के वज़े से ही ये दुनिया ऐसी हो गई है ना कभी आपका उधार हो सकता है और ना कभी आपके बेटे का क्या मेरे बेटे की शादी अच्छे से हो जाए उसके लिए कोई पूजा है अवश्य परन्तु थोड़ा खर्च ज्यादा होगा कुकर हमारा लेते हो और दाल अपनी गलाते हो पंडे जी जैसी चाहत वे ऐसी रहत मेरा भी बलानी होगा मेरे बेटे का भी बलानी होगा लड़की दर पेटी डोनों में से एक चुका हो की में हारने वाली है आपके लड़कों में से ूर्ण का मुष्से प्यार करता है कशरी नहीं का ओ गत ड़ाना ड़ते हैं अग हाना है किने वह चिडिया के मरती है मतलब तेरी पसंद क्या है बता दे सुनिये सर मैं उसे कितनी बार मना कर चुकी हूँ फिर भी मुझसे प्यार करो ये एकर डेली टॉट्चर करते रहता है कि आज खाने में क्या बना रही हो कीमा बना रही हूं पटन मंगवाया क्या लेने गया हुआ हुँ उसको मना कर दे वो लड़का कौन बता दे उसका इधर इच खीमा बना दूगा इन में से कोई नहीं है कलकी हां हमारा कलकी मटन लेकर आने वो ठीक है प्यारी खूबसूरत परी की तरह हो पहली बार आई हो अंदर आओ कीमा खाकर जाना तब तक कलकी भी आ जाएगा उसे पसंद है इसलिए कीमा बना रही हूं क्या अंटी आप भी मैं आपको उसे समझाने की बात का रही हूं और आप उल्टा मुझको ही समझा रहे हूं परी ने तेरा नंबर लिया यार किसलिए यार तुमने मुझे समझ क्या रखा है विकारी कितरा मेरे पीछे क्यों पड़े हो तो तो फांगल हो गया हो मैं रही थी मैं अरे यार यह तो रिकॉर्डड़ है हम सौरी यार कल तो ने साड़ी दितना फॉल लगाने के लिए वो मैं कर नहीं पाई लेकिन तेरा हमेशा करूंगी कहा गई वो अबे क्या हो रहा है भाई वो मा कभूतर नहीं दिख रही है यहाँ पर कोई रगभी खिलता है क्या हो क्या होता है क्या है क्या 115 डीं मुब हो क्या दी क्या 5 ड्पहर अज़ पुच ऱुल कर दो हो क्या प्या प्याल कर दो कjor कि अंडर कुछ आटकार कि अट्रणाब हुआटोर के रह चाहरो कि पी अर्ज़ कुछ आटकार कि अ कि अ कैने की तुछ आटकार कि नग च्छर मीपाओना चाहरो कि मुट्छ करें हुआ है। खाल बाख बाल-बाड़े तुर्डराओे झाल, उट बाल, भाल, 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 भाल कर दो कर दो कर दो दूसरों के लिए सिर्फ जीतने वाला कबुतर है लेकिन मेरे लिए ये मेरी मा की तरह है ये मा है तुझे आनात कभी नहीं बनेगी ये राजवंश का कबुतर है आसानी से कोई इसका दिल नहीं जीत पाता आप जैसे नेक दिल वालों का साथी बन सकता है ये इसे ट्रेडिंग अच्छी में दे तो जबर्दस उड़ता है मैं इसका दिल जीतूंगा अरे वही लड़की मुझे क्यों फोन कर रही है देखता हूं बोलिए मैडम कुछ नहीं वो वो मैं सोच रही थी कि अगर हम कल कॉफी डे में मिल सकते हैं तो कॉफी डे में और मैं कॉफी डे तो क्या तुम बुलाओगे तो मैं टी डे पे भी आ जाओंगा कल टाउन हाओल के कफी ते में मिलते हैं ये परी मिलते ही उस परी का भी फोन आ गिया आज से तेरा नाम भी परीये म्माइ बुद मुदिन मैम वत वोड़ तो है किव अव मैम वो आप मनुकॉर्ड? वो लो क्या पी तॉ आप मैम चापचिनो और मोका चापचिनो चापचिनो परसो न वे ने वे शोव में गुंड़ अपनी लव स्टोरी बता रहा था गुंडे का भी लव स्टोरी, क्या है वो? तलवार बंदुक से नहीं डरने वाला है वो लेकिन उसकी लवर की इंगलिश से डर कर शेहर छोड़कर कहीं भाग गया है परी, तुम भी यही वाला आइडिया क्यों नहीं फॉलो करती हो? आइडिया तो अच्छा है, लेकिन मुझे इंगलिश थोड़ी ना आती है उसे आती है क्या? कोई चांस नहीं है, वो यह गया गुजरा लड़का है ऐसा है तो तुम जो बात करूँ कि वही पक की इंगलिश होगी पॉइंट तो है ठीक है, वैसे तुने कभी वेस्टन कपड़े पहने नहीं यार, मैंने कभी नहीं पहने ऐसे कपड़े अब पहनना पड़ेगा वन क्यापचिनो प्लीज ओके मैम अच्छे से ओडर किया ना कुछी देर में यहां कोई और आने वाला है उसके समय तुम ना, यू टॉक ज्यादा इंगलिश ओके ओके मैं यह इस तरह के कपड़े पहन कर क्यों आई है यह घुँ है सबस्क्राइब प्लीज इन सबस्य प्लीज टॉकरणे यहां देल क्या ठॉकला, सबस्क्राइब ना कि अबे तेरी बोलती बंद कर एसी में गर्मी लग रही है ना एक गिलाज चास दे दे चास क्या चास सॉरी विर डॉंट है इन्होंने क्या ओर्डर किया है क्या पचिनो मेरा फेवरेट है सेम दूसेम ओके सर एड लिटिल शुगर शकर थोड़ी ज्यादा रखना हालो, वेरेवर आई गो, यू फॉलो, यू फॉल्बाई, मुझे यहाँ बुलाने का मक्सद क्या है? यू नो मिनिंग फॉल्बाई? हम, अ वोमन केरिंग फ्लावर इन टोकरी शी काल फॉल्बाई, इन अमेरिका शी काल फ्लावर वोमन यस यस वॉल्बाई मुझे जुप फॉल्स वॉल्बाई यू यू झो बॉल्स यू नो गो देर नू, यू दो यू वॉल्टी आई लाग बॉल्टी यह जूलो, यह इंड ऑन तव मिन्त और भाजु यूंड़ू, यह वॉल्टी अड़़ बच्च श्रवव आप यह जो परी मैं भी इंग्लिश दीखना चाहता हूं रामा विल्टीच इंग्लिश अगर मेरी क्लास में किजी का फोन बजा तो वो क्लास से बाहर जाएगा क्या चाहते हो तुम आसानी से इंग्लिश सीखना चाहता हूं अच्छी बात है क्लास में आओ चलिए ए ए आई यू ए आई आई ओ यू ए बीडी तो पता है ए बीडी पता है यह क्या यार ए आई ओ यू तुम साही डंक से सीख नहीं रहे मुझा सीखना नहीं है सर्फ बात करनी है है क्या मतलब हैपी बर्डे बास आज भाई का बर्टे है तुम लोग मेरे चेले नहीं हो बलकि मेरे तोस्त हो यह सब आज तुम्हारे लिए लाया हूं कि भाई आप हमारे लिए बहुत कुछ कर रहा हैं लेकिन हम आपके लिए कुछ नहीं कर पा रहा है ना भाई अरे टेंशन मत ले तू कि समाज में हमको यह लोग फाल्तू गैंग काईके बुलाते हैं पर देखना यह समाज हमें खुद सालाम करेगा इस समाज में बड़ा बनने के लिए जो लोग हमसे ज्यादा बड़े हैं ना उन्हें ऊपर पहुंचाना पड़ेगा वरना कुछ नहीं होने वाला उस बड़े भाई को टपका दें तो आए यह थो नशेम है मजाख नहीं कर रहा हूं सच कह रहा हूं जान बिजाए तो कोई गम नहीं उस बड़े भाईया को टपकाएंगे आपन के लान के मुताबिक अगर बड़े भाई को टपका दें तो भाई गाय तो सिक्का चलेगा पाक्या यह सच कह रहा है जल्दी उस बड़े भाईया का बड़े आने वाला है, उसके बड़े के दिन ही उससे उपध पहुचा देंगे यह अच्छा लग रहा है मा, यहां कॉफी की दुकान का है? कॉफी की दुकान नहीं, कॉफी शॉप है जी टी मॉल में थर्ड फ्लोर पर हाइफाइ कॉफी शॉप है बहुत मस्त है, बेस्ट कॉफी अफे कॉफी क्या सिस्टम है यार गुरू, कार तो बहुत मस्त लग रही है कॉफी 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 अरे यार उसका पीछा करना, अरे कर रहा हूना ब्रो कल शाम को मेरी कारी मिल जाएगे ना कॉल डूड एक मिनिट, अफे कॉफी कहां पह है पता है क्या आपको तो में मालू मैं क्या सॉरी, no idea सर, सर, सर हाँ, हाँ, बोलो सॉना, यह दूसरी सॉना है यहाँ, अफे कॉफी कहा है, पता है क्या मुझे कॉफी बगर है नहीं चाहिए नाज़ को होती हो सॉना कहां होगा वो एफे कॉफी नहीं है हाइफाइ कैफे है यहीं ओपर, थर्ड फ्लोर पर थैंक्स क्या तुम कल की से मिलने आई हो? लगता है दोनों गेम खेल रहे हो, कोई बात नहीं भागल फ्रेमी हो लेकिन कल की सब की तरह नहीं है जब से मेरे पती की जान बचाई है, तब से हमारा बेटा है तो फिर उसकी माबब? वो असल में रिटायर्ट स्कूल टीचर है बेटे की बिजनेस के खातेर अपनी चायदाग को गिरवी रख दिया बेटे ने धोका दिया और वो सड़क पर आ गए कल की आनात है वो सब मिलकर एक परिवार बने इस दुनिया को देखो यहां हर ओर धोका, फरेब, लालची, पैसो के पीछे भागने वाले लोग हैं और इनी लोगों में रहने वाला सब की भलाई चाहने वाला मेरा कल की है वो एक तरह का जलती होई आग में एक लोहा है तुमें एक लोहार बनो बेटा जैसे चाहो उसे मोड पाओगी अच्छे लड़के तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन उसके जैसा लड़का मिलना बहुत मुश्किल है सोच लेना वाव, वाट अ कार वाव, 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 वाव प्राइब। दूंप। गजयु दूंप। प्रॉड़। गजयु दुआ, एडूड़। ए ड्यूद। पार्क द्पार। और को कि अधिय। आफेक एफेक में चलते हैं। वैसे वह एफेक एफेक नहीं है, हाइफाइक एफे हमारे इंग्लिश में ऐसी बात करते हैं फॉलो मेरी स्टाइल में बात करना आव स्टाइब में मास्टी वा में वात करत करते करते हैं अ वा Rabb-2 आपि HA आपा किक कुर रहे व्या स्टाइब में डंक गन्या का का बंक अ है तो श्ट श्का रिवा प्रव रल्टीर सेर्ष बीशन तो में बज public is a जूर्श कंट्स सार्य वार्म गो में wanna and Thursday? Sai Baba? Fasting, get me Mandra Sain. What are you talking about? I haven't even got any more time together. Then what else? How was the day? Ask yourself, in a little style. Then what else? How was the day? These days like this. Nice. Oh! Train! It is very nice. No? I go my home, always train go. I am practice like you are practice actually I am what this this is Sai Baba का प्रसाद hey Bhagawan, English की इजट तुम्ही बचाओ you know I am very sparing half-cukly clear andheri train stopping here, you like you know, again train big people all big people and again train उस दिन भी इसने ऐसे ही इंग्लिश में बात की थी like it एसे ही इंग्लिश में टूटी पूटी बात करती है I like purple I beat you का उसे I beat you thank you you know eh Bhagawan and I am going here, you both are talking what? you both don't come to English, they say something else and you answer something else please stop it, you are talking wrong English, go out and get out of it I will give you my bill as well nonsense this will also be my English this man old, old, why laughing? I don't like laughing, I don't like crying please stop I know you don't know English सिर्फ दो ही दिनों में तुमारी 26 अक्षर वाली एंग्लिश को वेशा के लिए अमर हैं देखिए मैडम, लौव के लिए इंग्लिश की कोई जुरूत नहीं है इस गरीब के दिल का फोड़ा सा प्यार ही काफी है यह तो मैं देता ही रहूँगा लेकिन तुम भी दोगी ना? मैं प्यार करता ही रहूँगा तुम नहीं करोगी मतलब मेरा लव फेलियर हो गया लव फेलियर हो गया लव फेलियर हो गया लव फेलियर हो गया और इनी लोगों में रहने वाला सब की भलाई चाहने वाला मेरा कल्की है मा, आपके मुताबिक मैंने हमेशा अपने दिमाग की ही बात सुनी मा लेकिन आज मैं उससे प्यार करने लगी हूं मा सिर्फ एक बार क्या मैं अपने दिल की बात सुन सकती हूं उस परी का इस परी से जरूर कुछ ना कुछ तो कनेक्शन है हाँ बोलो मैडम मैं तुम से बात करना चाहती हूं हाँ तो बात करो फोन पे नहीं परसनली मिल कर कल मिल सकते हो क्या कल तो बड़े भाहिया का बद हैं मंदिर में क्या मैं भी आ सकती हूं अच्छा तुम आओगी क्या मैंडम एक मेंट उतरोगी क्या इस सड़क का काम चल रहा है कि बाइं और कि लगता है इंगलिश में कुछ तो लिखा हुआ है कि मैं सुभा तो इसी रोड से गया था ना तब तो रोड अच्छा ही था सुनों मैं आज उससे अपने दिल की बात कह दूंगी लेकिन तुम भी उससे कहो यह भी तो मेरे साथ है ठीक है दोस्तों को फोन करके देखता हूं कल की हाँ मैंने बहुत सोच कर देखा मेरे पसंद के लड़के तुम नहीं हो लेकिन मेरा दिल मेरे दिमाग की बात मान ही नहीं रहा आज मैं समझ गई कि प्यार क्या होता है अगर तुम मेरे लिए बदल सकते हो तो मैं भी तुम्हारे लिए बदलूंगी सुनो आज मैं इससे बता दो क्या तुम्हारा जादू मुझ पर चल गया कालकी आई लाव यू कालकी अब ही तुमने मुझसे आई लव यू कहा जुबान हमेशा एक जैसी होनी चाहिए वो कल तुम कुछ दिल और दिमाग की बात करेंगी अगर आगे चलके तुम बदल जाओगी तो मैं तुमसे प्यार कैसे करूंगा मतलब तुम कहना क्या चाहते हो तुम हमेशा मुझे फॉलो करते रहोगे और मैं तुम्हे गालिया देते रहोंगी क्या यही तुम्हारे लिए प्यार है यही तुम्हारे लिए प्यार है यही मेरे बारे में जानती क्या हो तुम मुझे किस दिन कहां कैसे किस वर क्या होगा मुझे में निवाओ अच्छा है तेरा खून बहुत नम्कीन है अच्छे से जान ले खून में सिर्फ नम्कीन नहीं मर्दान के भी बहुत ज्यादा ही है अब ही और कौन कौन बचा है एक एक करके सामने आओ गरो बड़े बाइको टपकाना दा मगर तू आगया अबधे की दावध के लिए बहुत सारा मतन चाहिए था काट कर ले जाओंगा आओ कमिनो पर जगे पर डाला हाथ की हटी मैं सब और दस लागा पर जोड़े चोड़े तलवार उटाने दो दे देखते क्या करता है और ताक आती नहीं बच्चियों की आथ में अगर मुझे जिन्दा चाहती हो तो इस हत्यार के साथ बांदो बांदो यह देखो यहां पर शादी हो रही है उसके आदने मान रही है चाहती है जोड़े राजी शादी हो राजी विद्वा ते शादी हो राजी विद्वाए आज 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 सिप दिखार क्या रहे है प्रवादा जड़ा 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 करती तुम जाओ तुम जाओ यहां से सुनलो सिर्फ नौ लोग हो और नौ मिनिट है तुम्हारे पास तुम जाओ चली जाओ यहां से मैंने ही जाओंगी जाओ काना जाओ मैं तुम्हारे इंतिजार करूँगी अधियार ढीला हो गया कसके बांदू लुओ प्रुर्च 5 अजिए एके रगopf कर्जा कर्जा उतार दिया पुरंदर को तो भाई ने उड़ा दिया अब भाई को भी उडाना पड़ेगा लगदा भाई आगे ए उझे दिखता नहीं है क्या दो इंस्पेक्टर है राम जी हथियार देना इस हथियार को पकड़ने में को जादा ही मजाएगा राम जी इस च्छाड़े में दागना तो अब जाएगा रहा है इन पे गाजा का भी केस डाल सकते हैं जो करना था वो कर चुके हो फुल मुर्डर करना छोड़कर हाफ मुर्डर करके आए हो मेरा क्या यूज होगा बता हमने कुछ नहीं किया है तुम योग नहीं कुछ नहीं किया है नहीं किया है हाफ मुर्डर करके यहार वहीं छोड़के आए हो इसमें तुम लोगों की फिंगर प्रिंट्स भी है इतनी टेकनिकल डीटेल्स मुझे नहीं चाहिए यार आदा अधूरा सिखकर किसमें मार्डर किया है तूने किया है तूने किया है क्या इसे पटड़ने जर्चा मैंने मैंने पकड़ना यार त तुने तुने कमाल की डेरिंग है पुलिस को मार दिया इसने सब किसी भी फिल्म का क्लाइमस क्या होता है बाई गिरी मत कर, सब कुछ छोड़ दे, यही कहते हैं न, एई, यह सारी चीज़े देख्के ऊप गया हूं यार, कुछ नया करना, राम जी, जब मैं यहाँ था तो मैंने आपसे कुछ कहा था न, सर, पिछवाडे पे दागने का कुछ बात कर रहे हैं, शर क्या देख रहे हैं बैट जया तुम लोग, बैट जया तुम लोग, बैट नहीं पा रहे हैं लेकिन क्यों, नहीं छोड़ोंगा भाई, उस इंस्पेक्टर की तो वट लगा दूँगा, अरे नहीं यार, छोड़ देते हैं, यह सब कुछ छोड़ देते हैं, आपको नाम कही पर भी नहीं लिया तुम लो या नहीं लो पर वो सिधा मेरे पास ही आएगा ये सही नहीं है वार्निंग भी मिल चुकी है कुछ सालों के लिए तुम अपने अपने गाउं जाता हूं पर्वाह नहीं तो इसकी पर्वाह करने की हमें क्या जरुवत है एए देख जिया रहे हो मारोई से काट, मुझे, काट, काट इसको काट ए कलखी, दोख जा, क्या कर रहा है तुम इसे रोक क्यों ने रहे यह दार्व बिलकुल नीट पिरा यह हां हर बार मैं प्रपोस कर रहा था और वो मना कर रहे थी लेकिन इस बार उसने खुद प्रपोस किया यार और मैंने मना कर दिया और तो और इसी आज से उसके काल पे थपड़ भी मारा मतलब अब वो तुम से सच्छा प्यार करती है अब मैं उससे कभी नहीं विलूंगा वो कहीं भी रहे बस खुश रहे ए लव फेलियर फीलिंग पाने के लिए तुम उस लड़की को तंग कर रहे थे उसका नशा चागया तुम पे अब वो कहीं भी रहे खुश रहे उसकी भलाई चाहते हो तुम यह है असली प्यार जो तु कहां पुर्ते बंची का ठीकाना कहां मानो ना मानो अब तुम दोनों को सच्चा प्यार हो चुका है क्या हुआ खालो क्यों तेरी नजर तेज है या मेरी नजर तेज है यहीं सोच रहाना तो हुआ अभी तेरा हाथ ठीक नहीं हुआ गया कलकी एक और हफ्ता ठीक हो जाएगा पता नहीं हाथ जाम हो गया है जल्दी से हतियार उठाना चाहता हूँ ओ लोम्री को शेर की चिंता होती है और शेर को हाँ इस बार मैं इस मुकाबले में कबूतर उड़ा सकता हूँ कल के जैसे मेरे घर के देवता है न कबूतरों का मुकाबला भी वैसा ही है ये खेल आज कल का नहीं है विटा ये कई पीडियों से चला रहा है कई साल पहले यानि राजाओं के जमाने में संदेश को पहुँचाने के लिए कबूतर का इस्तेमाल होता था अभी होता ये था कि युद्ध के टाइम पे संदेश पहुचाने वाले कबूतर ठक जाते थे इसके लिए आराम करने बैट जाते थे तो खबरी लोग उन कबूतरों को मार के संदेश चुरा लेते थे इसकी वज़े से कई राजाओं को हार का मूँ देखना पड़ा अब उस वक्त के राजाओं ने कौन सा कबूतर बिना रुके जादा देर तक आकाश पर उड़ सकता है ये जानने के लिए कबूतरों की रेश शुरू कर डाले उदरी से शोगदार का जनम हुआ आगे चल कर ये इस खेल बहुत से राजगरानों का इज़त का सवाल बन गया वो इज़त नफरत में बदल कर फून खराबे का नया खेल बन गया बहुत जमाने गुजरते गए गुजरते गए और एक खेल में बहुत से बदलाव करके कबूतरों की रेश आज भी होती है बिटा ये सिर्फ हमारे देश में नहीं होती है दुनिया के अलग-अलग देशों में भी इन कबूतरों की रेश होती है इसके पीछे इतना बड़ा इतिहास से मुझे पता नहीं था इतने दिन मैं सिर्फ शोगतार बनना चाहता था लेकिन आज के बाद नंबर वन शोगतार बनुगा मैं वा इंस्पेक्टर तुम कितने क्यूट हो तुम कितने क्यूट हो ओ पर यह आगई है मैंने दिया तो नहीं खाय लेकिन अब खा रही है यह तीन दिनों से दाना नहीं चुग रही है ऐसा कलकी ने कहा अब देखो तुम्हारे हाथों से खा रही है माची अब उस दिन मैं आपके पास आकर कलकी मुझे कितना टॉर्चर करता है इसके बारे में कंप्लेंड कर रही थी उस दिन आपने कहा कि कलकी आपका बेटा और मैं आपकी बहू हो इस बात को मैं आप सच करना चाहती हूँ लेकिन आप उसे देखिये ना मुझे देखियर बिन-देखा कर देता है वो परी को परी पसन्द आ गई है तुम्हें क्यों पसंद नहीं आ रही मुझे फि में मिलने वाली खुशी आस होने में नहीं मिलते कंच्री का कूड़ा ही मेरा पालना था अंत में एक दिन कच्रे की कोड़े में मेरा अंत हो सकता है मुझे कब कहां किस मोड पर क्या हो जाएगा चुप रहो अनाप चनाप मत बोलो हम सब तेरे साथ नहीं क्या कॉफी पियो अरे उसे अच्छे से पिला पाने कॉम्पिटिशन में जीतने का है भाई कबुतर प्रतियों की तका कार्ड आया है भाई में स्पांसर आप ही है फोन किया था मैंने सब कुछ बता दिया है ए उन्जा कितने गंटे उड़ सकता है भाई ये साथ से आठ गंटे तक उड़ता है अच्छा और किस किस को उड़ाया था भाई बुक्की, लारा, सिल्वर, तीनो रेड़ी हैं भाई महा जिसे आशिरवाद देगी उसी को उड़ाना चाहूंगा भाई इस बार कौन से नए खिलाड़ी आने वाले हैं हमपा शिक्रा बहुत साउंड कर रहा है भाई ये कोडी पंजा, छोटा प्रकाश इतने खास नहीं है भाई इस बार जीतने का चांस अपना ही है भाई चांस तो है दूसरों के लिए लेकिन जीतना हम लोग कोई है ठीक है भाई कबूतर प्रतियोगिता के नियम सुन लीजिए उडने वाले पंजी को गिरकी होना चाहिए मतलब उसे पल्टी जरूर मारना चाहिए अगर कोई पंजी पल्टी नहीं मारता है तो उसे प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाएगा कबूतर उडाते समय कोई दूसरा पंजी उसके साथ नहीं होना चाहिए अगर उसके साथ कोई उड़ने लगा तो उसे रद्द कर दिया जाएगा मैदान के चारों तरफ किसी भी तरह की साडियां, जंडे या पोस्टर्स लगाना मना है पंची को उड़ाने के बाद हर घंटे में उसका बाजीगर अपने पंची को रेफरी को दिखाएगा अगर मौसम खराब होता है और प्रतियोगिता उस दिन के लिए रद्द की जाती है तो मुकाबला अगले दिन होगा अगर उड़ने वाला पंची प्रतियोगिता के बाउंडरी वॉल को छोड़ कर दूसरे किसी जिगे पर बैशता है तो उस पंची को भी रिजेक्ट कर दिया जाएगा पंची उतरते समय अगर अंधेरा होगा तो कबूतर के लिए लाइट का इंतजाम किया जाएगा अटियार शिखरा आस्मान में ना सिर्फ कबूतर पर शिखरा भी उड़ता है एरपोर्ट के रनवे पर कबूतरों को अवोइड करने के लिए शिखरा नाम के परिंदे को लाकर छोड़ दिया सभी उड़ने वाले पंचियों को पालते हैं पर मैंने इन पंचियों को मारने वाला शिखरा को अपना लिया ये क्या जानता है कबूतर का गोश्ट है मैं चिकन खाऊंगा और तू कबूतर का गोश्ट खाएगा खाले, जान बना टाइन चेक कर लिगे शिगरा पंची ग्यारा घंटे और बाइस मिनट पूड कर वो सारे पंचियों से आगे क्या यार सोचा था पूरी रात पूड़ोगे लेकिन कोई बात नहीं जीतेगा तुई पानिपलारेज को ओडर कीवी सारी लाइट्स कैंसल कर दे हुआ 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 ह बाई, चार घंटा हो या भाई बाई, अभी अभी उल रहा है भाई बाई, अभी उल रहा है झाल पिंजरे में घुटन महसूस होड़ी होगी जा कबूतर का गोश्ट खा जा एश कर भाईशिकारी पक्षी इए इए एए! मा! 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 वो शेर खान से शिखरा पंची का जरूर कोई तो रिष्टा है कार में पिंजरा खाली कियो है भाई! मा कबुतर को शिक्रा ने कल मार दिया क्या? मा कबुतर को? हाँ भाई! उसके बदले कोई दूसरा कबुतर उड़ रहा है क्या? इस कबुतर को तुम उड़ाओ कलकी हाँ? मैं उड़ाओं? आपके रहते हुए मैं कैसे भाई? आपके चाहत है, इच्छा भी है आप सच में उड़ा सकते हैं दोनों मिलके कोशिश करते हैं हमारे भाई की तरप से देजा शौकतार बुकी नाम के कबुतर को अब इस सुबे के साड़े 6 बजे उड़ा रहा है आप सभी लोग ताली बजाकर उस कबुतर का होसला बढ़ाईए आप से वाल दीजे बड़े भीया अरे तुई जीतेगा मस्ता ना ये येले कितने गंटे वड़ा ये पंची क्यारा गंटे साथ मिनट से गूड रही है मतलब जीत तो अपनी वी ना आठवे राउंड बे लीडिंग वाला शिक्रा पंची ना क्बंची क्बंची के बद्ले में दूसरे पंची को उड़ाय जाने वाला है कल के आया क्था वह खुद उड़ा रहा है ना आप अभी के बद्ले में आने वाला कबूतर इस साल का आखरी इस पर्दी है सब तैयारी तो हो गई है ना कि कल्की की गाड़ी है भाई देगा भाई आपने कल्की हमारे अड़े पे नहीं आता है वागर पूरे शेर में घुमता रहता है अंची जब उड़ना सीख जाता है ना उसे गोसला का याद आता है क्या कर रहा है मंदीर में गन नहीं लेकिया आने का याद नहीं है क्या क्यों हो तेजा ताइम पूछने आया क्या जी हां बड़े भाईया आप तो जानते हैं कि मा कभूतर को वो शिखरा आकर इसलिए दूसरे कभूतर को उड़ाने के लिए टाइम पूछने आया हो भाई ये कल की पंची उड़ा सकता ऐसा विश्वास है के तिरको जी हां बड़े भाईया ये पंची उससे बहुत मिल जुल चुकी है वो ज़रूर उड़ाएगा सब लोग सूचने की भाईया बड़े गुस्से में कल की पंची उड़ा रहा है लेकिन मुझे एक बार भी नहीं बताया उसने क्यों नहीं बताया मैं अच्छी तरह जानता हूँ उसे पंची उड़ाना बहुत पसंद है अगर मैं मना कर दूँगा तो भाईया की बात के खिलाफ कहीं न चला जाओं ऐसा डर लग रहा है उसे सब लोग कल की को मेरे बेटे जैसा ही कह दे हैं नेरी भी कोई वालाद नहीं है वो मेरे बेटे जैसा नहीं है कल की मेरा सगा बेटा है उसे जीत नहीं होगा उसकी शोकतार पनने के चपुरी होगी बढा शोकतार बनेगा वो मैं आपके पैर पगड़के जीब भर के रोना चाहता हूँ लेकिन आपको ये एक्टिंग लग सकती है भाई तेरी जगे सिर्फ यहां पर है वहां पर नहीं है मैं आपके रहां पर नहीं है परी इसमें तेरी भी लाइफ है और मेरी भी लाइफ है तो मुड़ोगी तो ही मैं उड़ूँगा तो मरोगी तो मैं भी मरूँगा जय बजरंग बले है शिक्राया क्या ओरे उन्राय भाई ओपर दुश्मन उड़ रहा है तुश संभाल के खेल कब उतर का बिर्यानी खिलाता हूँ मैं ये नही एक बंड़ूँगा तो में है और में ये नहीं देक्वान्दाए पएटेसे अव्य टेदए ुछ्य पंजी हो खागय है इस अपन साधस्यू ज्या है? जस्ट्ट्ट्ट्ट्र है? क्या हुआ? कबुदर ने श्क्राको चख्मत या यह न? क्या हुआ भाई जो होना था वह हुआ शेकरा मर गया भाई शेकरा शेकरा आपैम शेकरा मेरा शेकरा ऑाई बैपर बैट बांदिया है हर्ग एक नमबर था भाई ऐसा केम जिंदिगी में नहीं देखा था कॉंग्रेट्स इतने सालों के इतिहास में कबूतर शिखर को मारना यही पहली बार है तुमने पहली बार बाजी लगाई है ना अच्छी प्लानिंग किये तुमने नमबर वन शोगदार बन गए हो तुम किसने किया यह सब कुछ क्या चल रहा है इदर हां मुझे दोखा दिया कबूतर के पैर में ब्लेड बानते हो मुझे मामू समझा है क्या हां किसने किया है कि सब कबुतर के पैरों में रिंग बानते हैं मैंने ब्लेड बान दिया वैसे भी मैंने दूसरों के कभुतर को नहीं मारा न hen comments मैंने तो मारा है शिक्क rape को कौन है तू कि साहल को सपेरा बोलते है बंदर पर ना चाहने वाले को मादारी बोलते है और लोगों को जादू दिखाने वाले बाचा का गते हैं। आज पुलिस की वज़ा से पच गया तो, नहीं तो काट के कुत्तों को खिला देता । मेरी वासुन, यहां पर लफड़ा नहीं चाहिए, हमारे पास पुलिस की पॉमिशन भी नहीं है, कबूतर को उतार दे मेरी जान को तुने बचा लिया परी इस खुशी के लिए हमें कुछ तो करना होगा, चलो, लेट्स हैव दपार्टी अरे यार, धीरे धीरे से, आजाओ, आजाओ, डांज करेंगे, चोर, कैसा है, वेरी गुड, क्या यार, तु तो फुल, कबूतर बास बन गया है, और इस खेल का मार्केट भी बहुत बड़ा है, तो ये लव फेलियर क्यों, सक्सेस भी होने देना, जुमान जी, कब उतर पिंजरे में रहने से बहतार है, उसे ओड़ते रहना चाहिए, आज कल मिलने वालों से बहता है, अच्छे से पालने वालों के साथ रहना चाहिए, जो लिया वो वापस नहीं दिया, सिर्फ कहानी सुनाता है, बुराना सम मिला कर एक साथ दूँगा, दे दे देना यार, य dość, या क्यों है, जोरता हो, आप यह क्समें क्लविए और में हूस्पिटल जा रहा था, मेरे एक दोस्त को क्लेट चाहिए था, जो लिए मैं 44 रुपए मांग रहा था, शराबियों का खून त नहीं लेते हैं, हां, मतलब वो, जो मेरा दोस्त है भार न या सो पीने वालों को पीने वाले का मैच करता है तो चलिये होस्पिटल जते है वह हश्पिटल जाना था कहीं वो पब चलें क्या थाउआ और अज़्ट कर देड़ा हुआ कि मारने के लिए आउजार ढून रहा हूं तुम्हें तो नौक रुख जाओ ये क्रिकेट में ढूंड रहा है खेले कि अरे सुनो मेडम आपके लिए पासल लेके आया हूं दुबारा मेरा पीछा मत करना पापा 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 क्या हुआ आपको अंकल जी कैसे हो यह अनर्स को पलाया है आपने यह आचारिय कॉलेज अफ नर्सिंग से प्रैक्टिकल के लिए आई है इससे सीख जाएंगे और पापा की तब्द भी ठीक होगी यह क्यों मैं था ना मैं सेवा करता है इनकी यह वील च पढ़ता बेटी मुझे बाहर जाना है क्यों पापा वो वो इसलिए कि इस हालत में आप भार केसे जा सकते हो रूखिये में आती हूँ वो क्या है लेकिन बेटी मैं किसी के काम ना सका मेरी जिन्दगी वेस्ट है मेरी पत्नी भी मुझे छोड़ के चली गई मैं किसी के काम ना सका पापा आप ठीक तो हो ना पापा अकेले में बड़ बड़ा क्यों रहे हो आप काफे दिनों से बाहर नहीं गए हो तो मैं शाराब आपको घर पर ही ला कर दूँ पापा आप क्यों रो रहे हो पैरों में दर्द हो रहा है क्या दर्द जिसमें नहीं है बेटी दिल में है पापा जब तुम चोटी बच्ची थी तो तुम्हारे चोटे चोटे पैरों में चम चम करती पायल में नहीं पहना सका अंग् पकड़कर मैं कभी स्कूल नहीं ले गया पापा यह सब बाते अभी क्यों पापा बेटी मुझे देख कर तुम्हें कभी घिन नहीं आई मुझसे तुम्हें कभी ऐसा तो नहीं लगा कि मैं तुम्हें छोड़ के चला जाओ पापा जब हमें दुख होता है तो हम भगवान क पूजा करना छोड़ देते हैं क्या यहां देखे आप तो मेरे लिए भगवान है पापा बेटी बाप बेटी का प्यार अनमोल होता है अब सौरी लगता है डिस्टर्ब कर दिया कोई बात नहीं सर आप आये न अब कैसा लग रहा है सर डर दूर हो गया बिटा अब अच्छ शराब की बात किसलिए बेटा तुम दोनों बैटकर बात करते रहो मैं कॉफी लेकर रहा हूं पापा बैठी यह ना मैं लेकर रहा तुम बैठी रहो बेटा मैं लेकर क्या आता हूं अचा सुनिये इसका फॉल्स वर्ग खुड़ा ज्यादा रहेगा जल्दी हो जाएगा ना ओके वैसे मैंने आपको प्रपोज किया था पर मैं आपकी लाइफस्टाल को सूट नहीं करूं आइसा कहकर आपने मुझे रिजेक्ट कर दिया देखिए बॉर्डर पर इस कलर को मै मैं अपने दिल की बात मानता थो मुझे बहुत लड़किया मिल जाती लेकिन मैंने हमेशा आपने दिमाग की बात मानी वो आपके अलावा मुझे और किसी को दिखाई नहीं रहा तो जल्दी बताएए मतलब जल्दी दे दिजेगा ठीक है मैं चलता हूँ अरे आप जा रहे कॉफी पी करके जाएए आगे चलकर मुझे आपके घर में बहुत कॉफी पीनी है मुझे आपसे परस्नल बात करनी है बाद में मिलता हूँ सर पापा ये लिजे एए क्या है कैने क्या विजेश हो भापा कि इंसान के साथ लश्य किया है वह राक्शस है या इंसान उसका कभी भला नी होका सरवनाज होका उसका ऊ sucking अगर अब अगर गिर जायता है तो से अर।ी वसे दूद कौं भगवान शिप पर भी चड़ाती है और वस्शूब होता है कलकी भी वैसा ही है वो खुद को धोका दे सकता है लेकिन अपनों को धोका कभी नहीं दे सकता तो ऐसा उसने क्या अच्छा काम किया है हजार अच्छे काम किया है उसने तुम्हें भी बता है कि तुम्हारे पापा का दिमाग खराब हो चुका है कलकी ने तुम्हारे पापा को सुधारने के लिए मारा था परी तुम्हारी उमर कितनी होगी 22 साल ना पिछले 22 सालों में तुम्हारे पापा को तुम्हारी परेशानी तकलीफें कुछ समझ नहीं आई लेकिन अब समझ में आने लगे परी तुम्हें ये सोचना होगा कि तुम्हारी तकलीफों को दूर करने के लिए कलकी के पास सिर्फ यही रास्ता बचा था सड़कों पर शराफ फिकर बधावास पड़े रहने वाले तुम्हारे पापा तुम्हारे लिए अच्छे हैं लेकिन उनका पैर तोड़कर उनकी जिन्दगी सुधारने वाला मेरा द देख कलकी गुंडागिरी का बाजार अभी मन्यू के चक्रिव्यू की तरह होता है आसानी से बाहर नहीं निकल सकते इससे मैं तो छोड़ दूँगा वो मुझे नहीं छोड़ेगा कबूत्रों की खादिर इंसानों को मारा सबके मन में डर पैदा किया मनी को मारा शौकत अल यह धन्ता ही छोड़ देना चाहता था लेकिन सिर्फ तेरे लिए टॉप क्यांग पर मैंने गोली चलाई और अब शिक्रा ऐसे ही चलता ही जाएगा सब कुछ छोड़ देंगे हम सेनिक चाय तो जान छोड़ सकता है लेकिन यह धना ही छोड़ सकता लिटा कह रहा तो है क्या अपने आपको कश्मीर बॉर्डर का सेनिक समझ रहा है तू चुप चाप अपने फार्म हाउस की देख भाल करेगा तू समझ ले वह किसी लड़की के पीछे पीछे घूम रहा था न तू उसी लड़की के साथ तेरी शादी करवा दूगा इंदरानी उस लड़की से बात कर हां अमबाजी के मंदिर जाकर प्रसाद लेकर आऊंगा मैं तूम उस लड़की को आने को बोलो ठीक है बोलती हूँ कि सुन तेरे लिए खुशकबरी है क्या है माजी तुम मेरे घर की बहु बनकर आने वाली हो क्या बोलना यार करकी बड़े भाई को उठा लिया आज सुबह ही उठाया है सुबह सुबह कुछ भी मत बहुल चल फोंद रख भाई अरे फोंद रख कि विजी कि बड़े भाई की मौद हो गई क्या बोल रहा है या कि याल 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 लुओ भाई करताम अरे ऊच्प्स कर दोड़े विजी कि विल से विल गया है कि विल से तुम मेरे विल से ले खुम BIG मत भाई कर दोंद दो भाई है थस्ताको है exceptि भी रहता. यह जोыми आए, ए MELोजा! डोzdना! प्राष और्म étantना बार झालोकर चारशान शीर दो सायर भी में! झालोकर सेस्थर आबो... कि देखो ना तुम्हारे बाएं हम सब को जोड़कर चले गए कल के तुम कह चले गए थे जो यासे तुम्हारे लिए यह अच्छा नहीं है कुंटे की पंदियों में शो मिर्बा होती है तुम चाओ चली जाओ मैं चोड़ती हूं चाओ यासे जाओ चली जाओ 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 ह। है है अंकल जूस कैसे जूस बिए नहीं पीता जी है लीजे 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 आप लीजे आपको लीजे लीजे ना ना है बेटा लड़की बहुत सुन्दर है यह मेरी बेटी है पारी पारी जाता सिर्फ नाम से ही नहीं सहन शीलता में भी कली की तरह है आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए सर आपके घर की कली को अपने घर में फूल बना कर रखूँगा धन्यवाद धन्यवाद पापा यह सब क्या है यह एक मिनिट धरा बेटी पारी जी सिर्फ एक पर अपनी मा की बात मान कर दिमाग की बात सुनिये लाइफ खुबसूरत हो जाएगी पापा यह सब यहां कियों आए है बापा तेरी शादी के बात करने उस लड़का तुमसे बहुत प्यार करता है नहीं बेटी आप क्या बोल रहे हैं बापा सिफ उसके प्यार करने से क्या होता है तेरे पसंदका लड़का तुछे मिलेगा तो बेटी देख बेटी पारी, कल की तलवार का गुलाम है बेटी, तलवार कब तक साथ देखी, किसको पता, लेकिन जान लेने वाले की जान जाती है, मेरी बास जुनना, ये लड़का पड़ा लिखा है, बहुत समस्दार भी है, इससे शादी करोगी तो तुम खोश रहोगी बेटी हमे किन इस जिंदगी में पेली बार मुझे दान करने का सवभागी मिल रहा है बेटी, वह भी कन्या दान, इस चुब घड़ी से मुझे दूर मत करना बेटी, मैं तेरी पैर पड़गा हूँ, बापा, ये अब क्या करें बापा, मेरी शादी फिक्स हो गई है, मैनी मोर मैरीड लाइफ, तुम्हारा डिसिजन फाइनल है, नॉन वेज होगा तो आऊंगा, वेज होगा तो नहीं आऊंगा, परी, पत्थर दिल इंसान के पास तुम मत रहना हूँ, अलो, अच्छा आप राम प्रसाद जी के बेटे बोल रहे हो, मैंने ही उनको सड़क पर छोड़ दिया मुझे एंकि सेवा करना चाहिए था, आप उनकी सेवा नहीं कर सकते हो, उनका मरना ही बहता है, सर प्लीस सर ऐसे बाख मत कीजिए सर, जयादा नाट जार्ख मत करो, अगर वो होते तो क्या तुम उनकी सेवा करते, मैं जरूर करता हुँ SUS Сेवा सर, लेकिन अभी करने के बसे पासे. भाई इन्हें इधर क्यों बुलाया भाई दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त उस बड़े भाईया ने मेरी इज़त कछरे में मिला दी थी ये लोग उसे मिट्टी में मिला आए भाई कलकी बचना नहीं चाहिए अलेकुमसलाम मेरे करवाय गए शूटाउट में बड़े भीया मिस हो गये थे लेकिन तुमने उन्हें मार दिया अब नेक्स टार्गेट है कलकी अब तक हम शेखा की बात सुनते थे लेकिन अब शिक्रा आया है इसकी क्या जरूरत है अगर हम दूसरों की बाते सुनेंगे न तो बाजार में बच्चे बनकर रह जाएंगे कलकी को अगर शिक्रा ने खत्म किया तो शिक्रा का ही बाजार रह जाएगा तो फिर बाजार को अपना बनाना हो तो कलकी को हम मारेंगे कलकी को शिकरा खतम करेगा और शिकरा को हाम नमस्ते भाई बैठ जाओ अशा भाई परी को देखा तुने नहीं भाई हर जगे ढूंड लिया भाई लेकिन कहीं नहीं मिली वो मैं गना दू यार मेरा कोई नहीं है इस दुनिया में कोई नहीं मैं जीना नहीं चाहता मुझे मरना होगा मुझे मरना होगा भाई नहीं भाई जिन लोगों ने अपने बड़े भाईया को मारा है उन्हें मारने के लिए तुझे सिंदा रहना होगा हांडी डालू यार मैं जानता हूं तूने मुझे मारने के लिए खाने पे बुलाया है इस बर मां की यात्रा का खाना जरूर खाना मेश मत करना मेश मत करना यार हां अरे यार तूने दुश्मन से हाथ मिलाया है मैं जानता हूं तो मुझे यहां बुला कर मारने वाला है यह भी मैं जानता हूं लेकिन मैं जानना चाहता हूं पड़े भाईया को किस ने मारा खाना भात अच्छा बनाया ना कोछ और चाहिए तो बोलेगा क्यों भाई बियर बोले गयण है य्skyव पृश क्या मugh रां बोले महीश करुश शुले घ्तेम महार मी भ만 फर्ड सुरोब क्या मैं यता। भी धिशोक व्क है क्या है प्रोम इसका भूएिंग मेठक Shreem किए भू सेवाइगों प्रोमों स्प्रीश है कि एठे हैं यह परे जनते सपस हम अईयको अदस मर बभर है कि भी ही खाए है कि ऐस ते यूल कि उर federफ हो भी exists कि अ लिभर है कि हान लिए लोगो प्रड़ इस तराग से चालֵे दित, जूँना। कर दो कर दो कर दो कर दो य่ कर दो झाल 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 झाल